नमस्कार साथियों, स्वागत है आप लोगों सक्सेस की 92 में। साथियों, आपको पता ही है कि जो लगातार आज के न्यूज़पेपर में जो प्रभात खबर में खास करके जो छपा हुआ ये अंक था माइनस मार्किंग को लेकर के और परीक्षा के समय में बढ़ोतरी को लेकर के, तो ये जैसे ही पेपर में लोगों ने देखा, शिक्षक साथियों ने देखा, लगातार हमारे पास मैसेज पर मैसेज और कॉल पर कॉल करते गए। तो कहीं ना कहीं उनके मन में ये आ रहा था कि सर को ये बात तो निश्चित रूप से पता होना चाहिए या उनको पता कहीं ना कहीं से लग ही गया होगा कि माइनस मार्किंग हटाने की बात हो रही है अथवा नहीं हो रही है, परीक्षा का समय बढ़ाने का जो बात इसमें किया गया है वह किस हद तक सही है। तो लगातार जो मैसेज आया, हमने भी जांच पड़ताल की, हमने भी लोगों से राय मशवरा किया, कहाँ तक क्या इसकी सच्चाई है, आज इस वीडियो में पूरी तरीके से इसका पड़ताल करेंगे। आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किस तरह से तैयारी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये बहुत ही बड़ा सवाल है। क्या निगेटिव मार्किंग हटाया जाएगा या नहीं, ये सबसे पहला प्रश्न है। दूसरा, क्या परीक्षा के समय जो अवधि जो है दो घंटे का है, क्या इसको बढ़ाया जाएगा या फिर से परीक्षा की तिथि में परिवर्तन हो सकती है, परीक्षा की तिथि में परिवर्तन हो सकती है, ये बहुत ही बड़े सवाल है। और बीपीएससी का क्या स्टैंड है इस पर, बीपीएससी क्या चाह रही है और शिक्षा विभाग क्या चाह रही है, इन सभी बातों का जवाब देंगे। जवाब देने से पहले आप लोगों को एक नंबर दे देते हैं, ये नंबर नोट कर लीजिए, eight nine six nine zero nine four one zero three. ये नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करके बहुत सारी चीज़ों का जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखिए, आपको पता है कि प्रधानाध्यापक का जो एग्जाम हुआ था उसमें 6421 सीटों के लिए रिक्ति निकाली गई थी, जिसमें 421 शिक्षक मात्र सफल हो पाए थे। इसका मुख्य वजह था निगेटिव मार्किंग और दूसरा मुख्य वजह था कि समय कम देना, समय अवधि जो बहुत ही कम समय मिला था तैयारी करने का। ये दो पॉइंट्स यहाँ पर थे, ठीक है। तो अब देखिए, दूसरा बात है कि पांच ऑप्शन के साथ तैयारी करना थोड़ा सा कठिन हो गया था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आ जाता है, क्या प्रधान शिक्षक में निगेटिव मार्किंग हट जाएगा, इसको देखते हुए देखिए शिक्षा विभाग पूरी तरीके से चिंतित हो गया था कि मात्र 421 शिक्षक सफल हुए हैं और कहीं ना कहीं दूसरे तरफ से अगर आप देखेंगे तो शिक्षा विभाग खुशी भी मना रहा था कि अधिक से अधिक शिक्षकों को असफल करा करके हमने जो है सो एकदम एकदम मैदान मार लिया है और शिक्षकों को जो बार बार पैसा बढ़ाने की बात कर रहे हैं, बार बार सुविधा को लेने की बात कर रहे हैं, तो उन सुविधाओं में अब जो है सो उनकी हिम्मत नहीं होगी कि हम इन चीज़ों की मांग करें। साथ ही साथ सामाजिक तौर पर भी लोगों लोगों के द्वारा भी उनको बदनाम किया गया इस तरह से कि आप लोग तो बीपीएससी के एग्जाम में पास ही नहीं हो पाए। तो ये इस प्रकार का जो है कहीं ना कहीं जो है बातें सामने आ रही है, ठीक है। अब देखिए बात आ रहा सबसे पहला बात, देखिए परीक्षा का समय बढ़ाने की बात हो रहा है, तो इसको बढ़ाया जा सकता है, बढ़ाया जाना भी चाहिए था, क्योंकि 150 प्रश्न है और दो घंटा दिया गया 120 मिनट, कहीं ना कहीं ये सही नहीं है। हर एक एग्जाम में आप गौर की होइएगा तो जितना क्वेश्चन रहता है मिनिमम उतना समय दिया ही जाता है, अर्थात ढाई घंटा इसके लिए चाहिए ही चाहिए। तो ये तो बनता है, ढाई घंटा मिल जाए तो अति उत्तम हो जाएगा। लेकिन इसमें जो बात कहा गया लगभग डेढ़ घंटा बढ़ाने की बात कही गई, ये सरासर गलत है, ठीक है। ये सरासर डेढ़ घंटा बढ़ाने का कोई संभावना ही नहीं है। हो सकता है ये ढाई घंटा हो जाए, यानी 120 मिनट से 150 मिनट हो जाए, ये संभव प्रतीत हो रहा है। अब आइए निगेटिव मार्किंग की जहां तक बात करते हैं, तो निगेटिव मार्किंग हटाने की बात अभी तक देखिए शिक्षा विभाग जो है वो प्रस्ताव अपने मन में ले रखा है, ठीक है। शिक्षा विभाग प्रस्ताव ले रखा है।
आपको हो सकता है कि शिक्षा विभाग ये चाह रहा हो कि इनको दिग्भ्रमित कर दें। शिक्षक जितना दिग्भ्रमित होंगे उतना ज़्यादा शिक्षा विभाग जो है कहीं न कहीं उसका फायदा उठाएगा। क्या फायदा उठाएगा? बार बार बीच बीच में देख रहे हैं पेपर में कुछ न कुछ उलूल जुलूल छापते रह रहा है। अब ये सबसे बड़ा उलूल जुलूल क्या है? निगेटिव मार्किंग हटाओ का, ठीक है। अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिए जो सही जानकारी उन तक पहुंच जाए। देखिए, निगेटिव मार्किंग जो हटाने की बात कर रही है, निगेटिव मार्किंग अगर हटाने की बात हो रही है तो ये शिक्षा विभाग को करना चाहिए था, और शिक्षा विभाग इतना सक्षम है कि वो तुरंत बीपीएससी को लिखे, और बीपीएससी इतना सक्षम है कि वह तुरंत अगले दिन संशोधन करके विज्ञप्ति पुनः एक बार जारी कर दे कि चार दो हज़ार बाईस जो विज्ञप्ति संख्या है इसमें इस तरह से सुधार किया जाता है। लेकिन होता क्या है, कहीं ना कहीं यह चाह रहा है कि आप एकदम तैयारी बिल्कुल ना करें। आपको अगर माइनस ये, ये चीज़ें जो है आपको एकदम पॉइंट से हटाने का बात किया गया है। बहुत सारे शिक्षक आज कॉल कर रहे हैं, सर निगेटिव मार्किंग हटा देगा तो मज़ा आ जाएगा। अरे मज़ा क्या आएगा सर, आपको ट्रैक से भटकाया जा रहा है। आप जब ट्रैक से हट जाएंगे, निगेटिव मार्किंग एकदम आपके मन में ये आ जाएगा कि निगेटिव मार्किंग अब नहीं है, तो आप तैयारी बिल्कुल छोड़ेंगे। और जब तैयारी छोड़ेंगे और जब समय आ जाएगा एग्जाम का, और एग्जाम जब निगेटिव मार्किंग के साथ होगा तो कहीं ना कहीं आप बुरी तरीके से फंस जाएंगे। तो आप फंसिए नहीं, ये शिकारी है, शिकारी आपके लिए जाल बिछा रहा है और जाल तो पहले से बिछा हुआ, दाना भी डाला जा रहा है। आप अगर लोभ ज़्यादा करेंगे तो फंसेंगे और बाद में रिजल्ट इतना बुरा होगा कि फिर से शिक्षकों को जो है एकदम तार तार सामाजिक तौर पर कहिए, राजनीतिक तौर पर कहिए, हर एक तौर पर जो है शिक्षकों को बदनाम करने की एक प्रकार से साजिश चल रही है, ठीक है। तो ये निगेटिव मार्किंग हटाने के अभी तक कोई प्रस्ताव नहीं है। बीपीएससी के परीक्षा नियंत्रक देखिए यहाँ पर स्पष्ट बीपीएससी जो है आपको वहाँ के जो नियंत्रण और जो नियंत्रण है ना, यहाँ पर देखिए परीक्षा नियंत्रक जो है इन्होंने स्पष्ट कहा है कि अभी तक हमारे पास ऐसा कोई सूचना नहीं मिला है, अगर सूचना हमें मिलती है तो हम इस पर विचार करेंगे। जब सूचना ही नहीं मिला सर तो क्या ये परिवर्तन की बात हो रही है? बिल्कुल परिवर्तन नहीं होने वाला है। आप लोग को जो नंबर हम नोट करवाए थे उस पर व्हाट्सअप करिए और फटाक से आप लोग क्लास को ज्वाइन करिए। लाइव क्लास चल रहा है सर, लाइव क्लास ढाई ढाई घंटे लाइव क्लास, जो कि डी एल एड का एक्सप्लेनेशन चल रहा है। मैथमेटिक्स के प्रश्नों से यदि आप डर रहे होंगे तो दोनों का क्लास अभी चल रहा है, ठीक है। तो निश्चित रूप से आप लोग जुड़िए। मात्र और मात्र एकदम मिनिमम फीस लिया जा रहा है, सबसे कम सर 300, 400, 500 रुपया तो बच्चों का फीस महीना में भरते हैं आप, और यहाँ पर मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपया में पूरी मटेरियल भी लीजिए और मटेरियल के साथ साथ आप लाइव क्लास भी लीजिए। एक एक प्रश्नों को पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया जा रहा है। निश्चित रूप से क्लास को जुड़िए, ज्वाइन करिए और एकदम प्रधान शिक्षक बनिए। किसी प्रकार की आप जो है इस भ्रम को ना पालिए कि निगेटिव हटाया जा रहा है तो ये हो रहा है तो वो हो रहा है, ये बिल्कुल सरासर सब गलत बातें इसमें छापी गई है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। हाँ, जब तक बीपीएससी अपने साइट पर नहीं कम ये मतलब इसको परिवर्तित कर दे, तब तक आप एकदम मत सोचिए, अपने आप को तैयार करते रहिए, अन्यथा शिक्षक समाज तो ऐसे ही बदनाम है, आगे भी आप बदनामी के बोझ तले दबेंगे। और इस बोझ से यदि उबटना है तो निश्चित रूप से अपने तैयारी को अंतिम रूप देते रहिए, और हो सकता है तो आपका एग्जाम आपका एग्जाम 18 दिसंबर को ही हो ही जाए। ठीक है, इन सभी बातों से यदि आप सहमत हैं तो शेयर करिए वीडियो को अपने मित्रों के साथ, और शेयर करिए और तैयारी करिए। आप अगर शिक्षक हैं तो निश्चित रूप से अपने शिक्षक की गरिमा को एकदम भजा करके रखिए, गरिमा को एकदम बना करके रखिए। ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।